Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you.
दोस्तों, क्या आप भी चाहते हो किसी के भी बर्थडे में कुछ इस प्रकार का स्टेटस वीडियो क्रिएट करके विश करना? तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को सिखाऊंगा इस तरह का आपको birthday status वीडियो किस तरह से क्रिएट करना है। इस तरह का birthday status video create करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा। एप्लीकेशन का नाम है काइनमास्टर। अगर दोस्तों आप लोग मेरे से अगर कोई भी वीडियो एडिटिंग क्रिएट करवाना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर ज़रूर मैसेज करना, या दोस्तों आप लोग इस नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो आपको सबसे पहले काइनमास्टर ऐप को ओपन करना है। काइनमास्टर ऐप ओपन करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा दोस्तों थ्री इस टू फोर। दोस्तों इस रेशियो को आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको क्रिएट में क्लिक करना है और एक बार आपको बैक आ जाना है। उसके बाद आपको लेफ्ट साइड के मिडिल में सेटिंग ऑप्शन में जाके नीचे एडिटिंग में आना है और आपको डिफ़ॉल्ट फोटो ड्यूरेशन को आपको फोर सेकंड पर रखना है और आपको इसको फिल स्क्रीन कर लेना है और आपको ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन को वन पॉइंट फाइव सेकंड रखने के बाद बैक आ जाना है। उसके बाद आपको इस मीडिया ऑप्शन में जाके कम से कम आपको बारह फोटो ऐड करना है थर्टी सेकंड वीडियो के लिए। तो फोटो ऐड करने के बाद मेरा वीडियो का इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपको फ़ोटो ऐड करने के बाद अगर आपका फ़ोटो का साइज कुछ इस प्रकार से अगर आ रहा है, मतलब फ्रेम में एडजस्ट नहीं हो रहा है, तो फोटो में क्लिक करके पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है और दो उंगली से इस प्रकार से आपको फ़ोटो को जूम कर लेना है और डबल लाइन में टिक कर लेना है, ठीक है, जो कि मैं पहले से ही सभी फ़ोटो में कर चुका हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको प्लस वाला आइकन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ट्रांजेक्शन इफेक्ट को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको लाइन वेब ट्रांजैक्शन इफेक्ट जो है आपको दस ट्रांजैक्शन इफेक्ट मिलेगा। आपको दोस्तों नीचे से आपको शुरू करना है और आपको एंड तक आपको इसको सिलेक्ट करके रखना है, ठीक है। दोस्तों आपको एक एक करके ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट सभी प्लस वाला आइकन में आपको कुछ इस प्रकार से आपको ऐड कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों मैं फटाफट से ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं आप सभी को दिखाता हूँ आपको आगे क्या करना है। तो सभी प्लस वाला आइकन में आपको ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का आपको दिखने को मिलेगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फर्स्ट फोटो में क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इसका लेंथ आपको थोड़ा इतना दूर तक आपको कमा लेना है, ठीक है। इतना दूर तक कमाने के बाद दोस्तों आपको एंड पोजीशन की फ़ोटो की तरफ आपको चले जाना है। जाने के बाद दोस्तों इसका भी लेंथ आपको पकड़ के, मतलब दोस्तों थर्टी सेकंड के आसपास रखने के बाद इसको राइट साइड ट्रिम कर लेना है, ठीक है। दोस्तों एक चीज़ और करना है जो कि आपको फोटो में क्लिक करके जैसे आप लोग एडजस्ट किए हो, आपको दोस्तों एंड पोजीशन में आपको आके थोड़ा आपको जूम कर लेना है, ठीक है। कैसे जूम करना है, फोटो में क्लिक करके पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है और नीचे जो एंड पोजीशन है इसको आपको जूम कर लेना है, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले स्टार्टिंग पोजीशन आपको इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। आपको पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाके आपको इक्वल लाइन में आपको हटा लेना है, ठीक है। उसके बाद एंड पोजीशन में क्लिक करके आपको कुछ इस प्रकार से फोटो को आपको थोड़ा जूम करना है, ठीक है।
जैसे जूम करोगे और दोस्तों जूम करने के बाद आप जैसे वीडियो को थोड़ा प्ले करोगे आपका वीडियो थोड़ा जूम होके आएगा, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, ठीक है, जो कि मैं पहले से ही कर चुका हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, इस एरो में क्लिक करके आपको इस वीडियो को सेव एस करना है, ठीक है, जो कि इस वीडियो को मैं पहले से ही सेव एस कर चुका हूँ तो मैं दोबारा सेव नहीं करूँगा। तो सेव हो जाने के बाद आपको पूरा बैक आ जाना है, ठीक है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जो फर्स्ट प्रोजेक्ट दिखने को मिल रहा है इसके थोड़ा बगल में आपको थ्री डॉट मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना है और डुप्लीकेट में जाने के बाद आपको सिक्सटीन इस टू नाइन को सिलेक्ट करके नीचे डुप्लीकेट में आ जाना है। उसके बाद आपको क्या करना है, फर्स्ट वाला प्रोजेक्ट को ओपन करना है और इस प्रकार का आपको इंटरफेस मिलेगा। आपको क्या करना है, फोटो में क्लिक करके पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है और फोटो को आपको कुछ इस प्रकार से क्लिक करके, मतलब दोस्तों जूम करके आपको डबल लाइन में क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसी प्रकार से आपको वीडियो के एंड तक आपको यही प्रोसेस चालू रखना है, ठीक है। तो मैं फटाफट से सभी फोटो को एडजस्ट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो सभी फोटो को आपको एडजस्ट करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। इस बार आपको लाइन वेब ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको हटा के यहाँ पर आपको नीचे मिलेगा क्लासिक ट्रांजैक्शन, आपको जूम आउट वाला सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। दोस्तों जितना प्लस वाला आइकन में आपने line wave transaction effect add किया था, इस बार दोस्तों आपको सिलेक्ट कर लेना है यहाँ पर आपको जूम आउट वाला, ठीक है। एक एक करके आपको वीडियो के एंड तक आपको इसको सिलेक्ट करते जाना है, ठीक है। तो मैं फटाफट से कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक एक करके सभी फोटो में जूम आउट वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड कर चुका हूँ। उसके बाद आपको फोटो में क्लिक करके इस विग्नेट ऑन कर लेना है, ठीक है, जो कि यहाँ पर आपको बैकग्राउंड में थोड़ा आपको डार्क दिखने को मिलेगा। आपको एक एक करके वीडियो का एंड तक आपको इस तरह से विग्नेट को ऑन कर लेना है, ठीक है। आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में, लेयर ऑप्शन में जाना है और आपको इफेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके बेसिक इफेक्ट में आ जाना है। आपको ब्लर वाला इफेक्ट ऐड करने के बाद आपको वीडियो के चार और इस तरह से आपको ब्लर कर लेना है, ठीक है। ब्लर करने के बाद आपको सेटिंग ऑप्शन में जाके इसका लेंथ थ्री रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको कर लेना है इसको वीडियो के एंड तक। वीडियो का एंड तक करने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में, लेयर ऑप्शन में जाके आपको सिलेक्ट करना है मीडिया ऑप्शन और यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है Birthday Template वीडियो, ठीक है। Birthday Template वीडियो आपको किस तरह से डाउनलोड करना है आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आपको Birthday Template वीडियो लेने के बाद स्प्लिट स्क्रीन में जाके इसको फिल स्क्रीन करना है और आपको थोड़ा नीचे मिलेगा आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन, ठीक है। आपको इसमें क्लिक करके स्क्रीन में क्लिक करना है। आपको लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और आपने जो वीडियो काइनमास्टर से एक्सपोर्ट किया था उसको आपको लेना है। लेने के बाद यहाँ पर आपको फ्रेम के मुताबिक थोड़ा आपको इस वीडियो को भी आपको इस प्रकार से आपको रोटेट करना है, ठीक है। रोटेट करने के बाद यहाँ पर आपको जो फ्रेम का बॉर्डर दिखने को मिल रहा है, इस बॉर्डर के लेंथ मुताबिक आपको इस वीडियो को आपको बहुत अच्छे से आपको जूम करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों इतना दूर तक आपको लेने के बाद आपको बहुत अच्छे से इसको आपको जूम करना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। जूम करने के बाद आपको इस थ्री डॉट में क्लिक करके इसको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। करने के बाद अगर कोई भी साइड अगर थोड़ा बाहर हो रहा है तो आपको क्रॉपिंग ऑप्शन की मदद से इस प्रकार से आपको अच्छे तरीके से आपको देख लेने के बाद आपको क्रॉप कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा इतना दूर तक मैं कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, लेयर ऑप्शन में क्लिक करके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक पार्टिकल वीडियो को दोस्तों आपको ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों सिंपली से यहाँ पर मैं एक पार्टिकल वीडियो को ऐड कर चुका हूँ। उसके बाद आपको नीचे मिलेगा आपको, मतलब दोस्तों इस पार्टिकल वीडियो को आपको इस पोजीशन में आपको बैठाने के बाद आपको नीचे ब्लेंडिंग ऑप्शन में आपको आ जाना है। आपको सिलेक्ट करना है यहाँ पर स्क्रीन और आपको इस साइड में अगर म्यूजिक मिलेगा इस पार्टिकल वीडियो में तो इस तरह से म्यूजिक को म्यूट करना है। म्यूट करने के बाद यहाँ पर आपको तीन फ्रेम दिखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको फ़ोटो एडजस्ट करना पड़ेगा। तो लेयर ऑप्शन में जाके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, कोई भी एक फ़ोटो को आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो सिंपली से मैं एक फ़ोटो को ले लिया हूँ और आपको क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके इसका मार्क्स ऑन करना है। शेप्स में जाके आपको हार्ट वाला शेप्स को सिलेक्ट करना है और आप चाहो तो इस हार्ट को थोड़ा ऊपर कर सकते हो, ठीक है। ऊपर करने के बाद आपको इस प्रकार से आपको फ़ोटो को जूम कर लेना है, ठीक है। जूम करने के बाद एक बार बैक आना है और हार्ट को थोड़ा छोटा कर लेना है, ठीक है। छोटा करने के बाद यहाँ पर आपको जो फ्रेम मिल रहा है इस फ्रेम के साइज मुताबिक, मतलब इस फ्रेम के मुताबिक आपको इस फोटो को आपको एडजस्ट करके बैठाना पड़ेगा। आपको थ्री डॉट में क्लिक करके इसको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है, ठीक है। सेंड टू बैकवर्ड करने के बाद इसका लेंथ आपको कर लेना वीडियो के एंड तक। इसी प्रकार से दोस्तों आपको लगातार दो फोटो को और आपको ऐड कर लेना है। तो दोस्तों मैं तीनों फोटो को बहुत अच्छे से एडजस्ट कर चुका हूं। उसके बाद आपको वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन में जाके स्टिकर में आना है और आ जाने के बाद आपको एक केक वाला स्टिकर को आपको ऐड करना है, ठीक है। और इसको आपको लाइन मतलब लेंथ छोटा करने के बाद इस प्रकार से आपको इस जगह पर आपको बैठा लेना है और बैठा लेने के बाद इसका लेंथ आपको पकड़ के वीडियो के एंड तक आपको करना पड़ेगा, ठीक है। वीडियो के एंड तक आपको करने के बाद आपको आ जाना वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में और आपको ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करके इसका एक डुप्लीकेट लेना है और डुप्लीकेट लेने के बाद आपको रिप्लेस में जाना पड़ेगा। रिप्लेस में जाने के बाद आपको ए वाला बैलून वाला स्टिकर को आपको ऐड करना है और इसका लेंथ आपको थोड़ा बड़ा करके आपको इस जगह पर आपको अच्छे तरीके से बैठा लेना है, ठीक है। और बैठा लेने के बाद आपको ऑडियो ऑप्शन में जाके जो भी सॉन्ग आपको बर्थडे के लिए बेटर लगता है उस पर क्लिक करके जैसे प्लस वाला आइकन में क्लिक करोगे आपका सॉन्ग नीचे ऐड हो जाएगा। और जैसे दोस्तों आप वीडियो को प्ले करोगे आपका वीडियो कुछ इस प्रकार से रेडी हो जाएगा। अगर आपका वीडियो कुछ इस प्रकार से एडिटिंग करने में कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। अगर दोस्तों इस वीडियो को आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो दोस्तों मिलते हैं एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था।